हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का चैनल 4exam Power में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं Political Science का, है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, ओके। और यहाँ से आपके फाइनल एग्जाम में कई प्रश्न पूछे जाएंगे, ओके। तो सभी प्रश्न को आप अच्छे से देखिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे पहला प्रश्न आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो क्या है पहला प्रश्न, संविधान प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो पहला का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ये डॉक्टर अंबेडकर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो संस्थापक थे वो कौन थे? W C Banerjee, Mahatma Gandhi, A O Hume and Annie Besant, ठीक है। तो सेकंड का राइट आंसर है option number C A O Hume. Question number three है, थ्री नंबर क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में क्या वर्णित है? भाषाओं की सूची, आरक्षण की सूची, अ, पंचायती राज के कार्य, और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्या है? तो थ्री का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए भाषाओं की सूची, ठीक है। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में क्या वर्णित है? तो भाषाओं की सूची वर्णित है। क्वेश्चन नंबर चार है, इसमें भारत में कौन सी दलीय व्यवस्था मौजूद है? तो चार का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बहुदलीय व्यवस्था, ठीक है। अगला प्रश्न है, सूचना का अधिकार कानून कब लागू हुआ? 2001, 2003, 2005, 2007। तो पाँच का राइट आंसर है option number C. Option number C क्या है? तो 2005। ओके, अगला प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर अगला क्या है, 1942 में गांधी जी द्वारा चलाया गया आंदोलन था, कौन सा आंदोलन था? सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, स्वराज आंदोलन, नमक आंदोलन। तो सिक्स का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी भारत छोड़ो आंदोलन। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन है? आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ये आंध्र प्रदेश, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है, एट नंबर क्वेश्चन क्या है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई कब हुई? 1942 में, 1945 में, 1950 में, उन्नीस सौ बावन में। तो एट का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 1945 में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सार्क का मुख्यालय कहाँ है? सार्क का मुख्यालय कहाँ है? तो नाइन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी काठमांडू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस है, भारतीय संसदीय शासन व्यवस्था में मुख्य कार्यपालिका कौन होता है? तो टेन का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए प्रधानमंत्री, ठीक है। अगला प्रश्न है, पंचायत समिति का प्रमुख कौन होता है? तो ग्यारह का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, प्रखंड प्रमुख। क्वेश्चन नंबर बारह है 2015 के विधानसभा चुनाव के बाद बिहार में किस दल ने सरकार बनाई? जनता दल, राष्ट्रीय जनता दल, कांग्रेस, इनमें से सभी ने। तो ट्वेल्व का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी ने। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका डी सही है। क्वेश्चन नंबर अगला है तेरह नंबर, भारत में किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जाता है? तो तेरह का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत। ठीक है, अगला प्रश्न है एमनेस्टी इंटरनेशनल किससे संबंधित है? तो चौदह का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मानवाधिकार। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? तो फिफ्टीन का जो राइट आंसर है वह है option number D, Hague. Okay, question number sixteen है बीस सूत्रीय कार्यक्रम किस प्रधानमंत्री से संबंधित है? Rajiv Gandhi, Indira Gandhi, BP Singh, I K Gujral. तो सिक्सटीन का राइट आंसर है option number B, Indira Gandhi. Question number seventeen है किस संविधान संशोधन के द्वारा पंचायतों में महिलाओं को आरक्षण प्रदान किया गया? तो सत्रह का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, तिहत्तरवां। ठीक है, अगला प्रश्न है सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई? राजस्थान से, दिल्ली से, तमिलनाडु से, बिहार से। तो एटीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ये राजस्थान से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है भारत में वित्तीय वर्ष होता है। तो उन्नीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक। बीस नंबर प्रश्न है भारत में कुल कितने राज्य हैं? छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस। भारत में कुल कितने राज्य हैं? तो इसका जो आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है, कि भारत में जो है सो कुल कितने स्टेट हैं, कुल कितने राज्य हैं। ओके, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर अगला है पहला गुट निरपेक्ष आंदोलन सॉरी सम्मेलन कहाँ हुआ? तो इक्कीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी क्या है? तो बेलग्रेड में। ओके, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य है? Malaysia, Indonesia, Japan, Bharat. कौन है सार्क का सदस्य? तो बाईस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, भारत। ठीक है, अगला प्रश्न है यूएनओ निशस्त्रीकरण आयोग कब बना? तो तेईस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ट्वेंटी थ्री का, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, उन्नीस सौ बावन। अगला प्रश्न है चौबीस नंबर, ओके, किस देश ने सुरक्षा परिषद में निषेधाधिकार का सर्वाधिक बार प्रयोग किया? तो 24 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, रूस। ठीक है, अगला प्रश्न है, योजना आयोग को भंग कर कौन सा आयोग बना? नीति आयोग, वित्त आयोग, राज्य वित्त आयोग, इनमें से कोई नहीं। तो 25 का जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर की नीति आयोग। और ये जो क्वेश्चन है 26 नंबर, ये हम लोग पार्ट टू वीडियो में देखेंगे। ठीक है, तो चैनल पे नहीं हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पार्ट टू का वीडियो जो है सो आपको मिल जाएगा। अगर आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सिलेक्ट कर दीजिएगा तब जो है सो नोटिफिकेशन आपको पार्ट टू वीडियो का मिल जाएगा, है ना। तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।